Hlw friends, आज हम बात करने वाले बहुत ज़्यादा ही मोस्ट इंपॉर्टेंट namereaction के बारे में, जिसका नाम है हुन्सडीकर अभिक्रिया। हुन्सडीकर अभिक्रिया क्या होती है, बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलो बात करते हैं हुन्सडीकर अभिक्रिया के बारे में, और ये एग्जाम में भी पूछी जाती है। बात करें इसकी तो देखो पहले इसकी थ्योरी पढ़ते हैं फिर समझेंगे, ठीक है। कह रहा है इस अभिक्रिया में कार्बोक्सिलिक अम्ल के सिल्वर, सिल्वर लवण की ब्रोमीन से अभिक्रिया कराकर एल्किल ब्रोमाइड बनाया जाता है। इस अभिक्रिया में सिल्वर कार्बोक्सिलेट का विकार्बोक्सिलीकरण होता है। मतलब क्या होता है आपकी हुन्सडीकर अभिक्रिया पे कि आपको क्या करना होता है, कार्बोक्सिलिक अम्ल के सिल्वर लवण, लवण का मतलब क्या होता है, जैसे आपका मान लो NaCl है, अगर आपका ये जो NaCl है, अगर आपका ये आयनों में टूट जाए, जैसे Na plus और Cl minus में टूट जाए, तो ये क्या कहलाएंगे, लवण कहलाएंगे, ठीक है। तो जैसे Na plus और जो मतलब आयनों में टूटता है वो क्या कहलाता है, लवण कहलाता है। तो ये बात होती है, ठीक है। अब हम देखेंगे कैसे इसका सिल्वर लवण, जो कार्बोक्सिलिक अम्ल का सिल्वर लवण कह रहा है, ठीक है। तो कार्बोक्सिलिक अम्ल का मान लो जैसे R C double O A G, ठीक है, ये क्या है, कार्बोक्सिलिक अम्ल का सिल्वर लवण। R C double O minus पे टूट जाएगा और ए जी प्लस पे टूट जाएगा, ठीक है। तो आयनों पे टूट रहा है इसलिए ये क्या है, सिल्वर लवण है, किसका, कार्बोक्सिलिक अम्ल का। देख सकते हो कार्बोक्सिलिक समूह लगा है, ठीक है, सी डबल ओ। तो ये बात होती है। तो देखो अब आगे देखते हैं इस पे, देखो कह रहा है इस सब क्या हमें कार्बोक्सिलिक अम्ल के सिल्वर लवण की ब्रोमीन से क्रिया, किससे क्रिया करनी, ब्रोमीन से। अब क्रिया कराकर क्या बनता है, एल्किल ब्रोमाइड बनता है, ठीक है। जिससे फिर क्या होता है, इस अभिक्रिया में सिल्वर कार्बोक्सिलेट, कार्बोक्सिलेट का विकार्बोक्सिलीकरण होता है, ठीक है। मतलब ये जो है इसे कहते हैं सिल्वर कार्बोक्सिलेट, ठीक है, क्या कहते हैं, सिल्वर कार्बोक्सिलेट। तो देख सकते हो हमने क्या लिया, R C double O A G, अभी एग्जांपल से आपको दिखाएंगे, अभी देख लो, R C double O A G लिया, ये क्या है आपका सिल्वर कार्बोक्सिलेट, ये आप नाम ना याद रखना चाहो सीधा ऐसे याद रखो, R C double O A G, ठीक है। प्लस बी आर टू से इसकी क्रिया हुई और क्या करना है आपको यहाँ पे कार्बन टेट्राक्लोराइड, जिसका नाम होता है पायरीन, ठीक है, इसकी उपस्थिति देनी और गर्म कर देना है, जिससे आपका क्या होगा, ये आर इस बी आर से क्रिया करके आर बी आर बना लेगा, आर ये आर और एक बी आर यहाँ से आर बी आर हो जाएगा, और क्या होगा, सी ओ टू आपका अलग निकल जाएगा, और क्या होगा, ए जी इस बी आर के साथ मिलकर क्या बना लेगा, ए जी बी आर, ठीक है। अब हम एग्जाम्पल से देखेंगे कि कैसे बनेगा ये। देखो मान लो हम ले रहे हैं कोई, जैसे हमने क्या ले लिया एसिटिक अम्ल, जैसे एसिटिक अम्ल की बात करें तो उसका सूत्र क्या होता है, C S three C double O H. तो हमने यहाँ पे क्या लगाएंगे, आर की जगह सी एस थ्री, आर की जगह क्या लगाएंगे, सी एस थ्री। आर क्या है यहाँ पे आपका, आर है एल्किल समूह, आर एल्किल समूह मतलब आप यहाँ पे मेथिल एथिल सबका यूज कर सकते हो, एथिल प्रोपिल, ठीक है, इनका यूज कर सकते हो आर की जगह। आर आपका क्या है, एल्किल समूह। तो हम यहाँ पे सी एस थ्री ले रहे हैं। आप देखो C S three C double O H E, इसका नाम होता है सिल्वर एसीटेट, क्या नाम होता है, सिल्वर एसीटेट, ठीक है। अब इस सिल्वर एसीटेट की क्रिया कार्बन टेट्राक्लोराइड, देख सकते हो कार्बन टेट्राक्लोराइड की उपस्थिति दे दी हमने, और गर्म करना है, और आपको क्रिया किससे करनी है, बी are to से, तो ब्रोमीन यहाँ लिखे दे रहे हैं, ठीक है। बी are to से इसकी क्रिया करनी है, तो देखो बी are to से हम क्रिया करेंगे सिल्वर एसीटेट की, कार्बन टेट्राक्लोराइड पे गर्म कर देंगे, तो देखो बनेगा क्या यहाँ से आपका ये जो देख रहे हो सी एच थ्री, और यहाँ से आपको एक बी आर लेना है, सी एच थ्री और बी आर आपका यहाँ बन जाएगा C H three B R, ठीक है।
जिसका नाम क्या हो जाएगा, मेथिल ब्रोमाइड। क्या नाम हो जाएगा, मेथिल ब्रोमाइड, इसका नाम हो जाएगा, ठीक है। और क्या बचा, और यहाँ पे जो आप देख रहे हो, और क्या आपका ये carbon dioxide C double O C O two निकल जाएगा और ए जी इस बी आर के साथ मिलकर ए जी बी आर बना लेगा, ठीक है। तो ये रिएक्शन होती है हुन्सडीकर अभिक्रिया। क्या हुआ इस पे, आप हमने क्या लिया, सिल्वर एसीटेट ब्रोमीन से इसकी क्रिया की, कार्बन टेट्राक्लोराइड पर गर्म कर दिया, जिससे आपका एल्किल ब्रोमाइड बना। ये, ये क्या है, मेथिल ब्रोमाइड, ठीक है, मेथिल ब्रोमाइड है। अगर आप यहाँ सी एस थ्री की जगह सी टू एच फाइव ले लो तो आपका यहाँ C two H five B R बन जाएगा, ठीक है। अगर सी थ्री एस सेवन ले लो तो C three S seven B R बन जाएगा, ठीक है। तो ये बात होती है, मतलब जैसा कार्बोक्सिलिक अम्ल लोगे वैसा आपको एल्किल ब्रोमाइड मिलेगा। तो अब हमने क्या जाना हुन्सडीकर अभिक्रिया पे क्या होता है, ये क्या होती है, कार्बोक्सिलिक अम्ल का जो सिल्वर लवण होता है उससे आप क्या कर सकते हो, एल्किल ब्रोमाइड बना सकते हो। देख सकते हो हमने एल्किल ब्रोमाइड बनाया, कार्बन टेट्राक्लोराइड पर इसे गर्म किया और एल्किल ब्रोमाइड हमारा बन चुका है। देखो सिल्वर एसीटेट लिया तो मेथिल ब्रोमाइड बना, और आप देख सकते हो अगर एथिल ग्रुप लगा दोगे तो आपका एथिल ब्रोमाइड, प्रोपिल ग्रुप लगा दोगे तो प्रोपिल ब्रोमाइड, ठीक है। तो भाई ये थी आपकी बात हुन्सडीकर अभिक्रिया की, जो कि इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में भी पूछी जाती है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। Okay, thanks for watching this video.